हेलो दोस्तों, हमारे चैनल Vs Online Tips में आप सभी लोगों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। स्वामी आत्मानंद अंग्रेजी माध्यम स्कूल में यहाँ पर जो शिक्षक के लगभग एक सौ सतासी पदों के लिए ऑनलाइन यहाँ पर नोटिफिकेशन जारी किया गया है। सो आज की वीडियो में हम जानेंगे कि इन सभी पदों के लिए ऑनलाइन फॉर्म कैसे भरेंगे, इसके साथ ही दोस्तों क्या प्रोसेस होने वाली है, कितना कितना पोस्ट है और आप कैसे फॉर्म भरेंगे, पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों आप यहाँ पर नोटिफिकेशन देख सकते हैं, स्वामी आत्मानंद उत्कृष्ट अंग्रेजी माध्यम विद्यालय के यहाँ पर जो है प्रबंधन समिति बिलासपुर के द्वारा इस नोटिफिकेशन को जारी किया गया है। इस, इसमें दोस्तों 10 यहाँ पर जो है गवर्नमेंट स्कूल के यहाँ पर वैकेंसी निकाली गई है। दोस्तों अब यहाँ पर पोस्ट के बारे में डिटेल दिया गया है। व्याख्याता यानी लेक्चरर का यहाँ पर जो 57 पोस्ट है, शिक्षक यानी टीचर के 29 पोस्ट हैं, सहायक शिक्षक यानी असिस्टेंट टीचर के यहाँ पर 55 पोस्ट है। वहीं पर सहायक शिक्षक जो विज्ञान प्रयोगशाला है उसके यहाँ पर जो है 19 पोस्ट है, कंप्यूटर शिक्षक यहाँ पर 15 पोस्ट है, ग्रंथ ग्रंथपाल का यहाँ पर 8 पोस्ट है, व्यायाम शिक्षक यहाँ पर 4 पोस्ट है। टोटल यहाँ पर बात करें तो 187 पोस्ट के लिए यहाँ पर जो है वैकेंसीज निकाली गई है। अब दोस्तों यहाँ पर जो है अलग अलग पोस्ट के लिए अलग अलग क्वालिफिकेशन यहाँ पर रखा गया है। अब दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं इस नोटिफिकेशन में बताया गया है कि कौन सी जगह कितने पोस्ट आए हुए हैं, पूरी जानकारी आप यहाँ पर देख सकते हैं। बात करें यहाँ जो है संविदा भर्ती के तहत यह पोस्ट निकाला गया है। अब यहाँ पर देखेंगे तो स्वामी आत्मानंद उत्कृष्ट अंग्रेजी माध्यम विद्यालय तिफरा बिलासपुर के संबंध में यहाँ पर पोस्ट के बारे में डिटेल बताया गया है। यहाँ पर देखेंगे तो व्याख्याता संस्कृत, हिंदी, अंग्रेजी, गणित, जीव विज्ञान, जीव विज्ञान, भौतिक रसायन, वाणिज्य, इन सभी पदों के लिए यहाँ पर देख सकते हैं एक एक यहाँ पर जो है पद हैं। और यहाँ पर जो है मासिक जो है आपको वेतन कितना मिलेगा उसके बारे में भी यहाँ पर डिटेल बताया गया है। इसके साथ यहाँ पर बात करें तो यहाँ पर जो है शिक्षक के भी पद निकाले गए हैं। इसमें देख सकते हैं अंग्रेजी, गणित, विज्ञान, ये सारे शिक्षक के पद निकाले गए हैं। वहीं यहाँ पर कंप्यूटर शिक्षक के भी यहाँ पर पद निकाले गए हैं। इसके साथ ही ग्रंथपाल, व्यायाम शिक्षक के भी यहाँ पर पोस्ट निकाले गए हैं। टोटल यहाँ पर जो 24 पोस्ट निकला हुआ है। उसी प्रकार से आप इस पेज में नीचे आते जाएंगे तो जितने भी यहाँ पर जो स्कूल में वैकेंसी निकली गई है यहाँ पर पूरा डिटेल बताया गया है। सो दोस्तों इस प्रकार से इस नोटिफिकेशन को आप जो है चेकआउट कर सकते हैं कि किस जगह कितना वैकेंसी निकला है, आप यहाँ पर पूरा डिटेल प्राप्त कर सकते हैं। इस नोटिफिकेशन को हम अपने टेलीग्राम ग्रुप में दे देंगे, वहाँ से डाउनलोड करके आप पूरा यहाँ पर जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर बात करें क्वालिफिकेशन की तो देख सकते हैं अलग अलग पोस्ट के लिए यहाँ पर अलग अलग क्वालिफिकेशन रखा गया है। सो अगर आप लेक्चरर यानी व्याख्याता के लिए फॉर्म भरना चाहते हैं तो आपका जो संबंधित विषय में आपका जो पीजी कोर्सेज होना चाहिए, इसके साथ ही आप जो है बीएड आपका जो कंप्लीट हो तभी आप इन सभी पदों में ऑनलाइन फॉर्म भर पाएंगे। इसके साथ ही यहाँ पर देखेंगे तो आपका जो हाई स्कूल और हायर सेकेंडरी दोनों हैं इंग्लिश मीडियम में होना चाहिए। इसके साथ ही दोस्तों यहाँ पर देखेंगे तो व्याख्याता संस्कृत और हिंदी के लिए अगर आप फॉर्म भरते हैं तो यहाँ पर इंग्लिश मीडियम अनिवार्य नहीं है। अगर आप हिंदी मीडियम से भी 10वीं और 12वीं पढ़े हैं तो आप इन पदों के लिए ऑनलाइन फॉर्म भर पाएंगे। अब दोस्तों यहाँ पर बात करें शिक्षक यानी टीचर के पदों के लिए तो आपका जो है ग्रेजुएशन होना चाहिए। जो भी आप सब्जेक्ट में फॉर्म भरे हैं उस सब्जेक्ट में आपका ग्रेजुएशन होना जरूरी है। इसके साथ यहाँ पर देखेंगे तो जो है सी टेट या सी जी टेट आपका क्वालिफाइड होना चाहिए, तभी आप फॉर्म भर पाएंगे। अगर दोस्तों आप कॉमर्स सब्जेक्ट से ग्रेजुएशन किए हैं तो आप जो है शिक्षक पद के लिए फॉर्म नहीं भर पाएंगे।
वहीं दोस्तों यहाँ पर कंप्यूटर शिक्षक के बारे में क्वालिफिकेशन बताया गया है, व्यायाम शिक्षक के बारे में क्वालिफिकेशन बताया है। सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको जो भी यहाँ पर जो है प्राप्तांक मिले होंगे, आपका जितना भी परसेंट होगा उसका मेरिट लिस्ट निकाला जाएगा और उसी के आधार पर आपका सिलेक्शन किया जाएगा। व्याख्याता शिक्षक, कंप्यूटर शिक्षक सबके अलग अलग यहाँ पर देख सकते हैं। आपने जो भी कोर्स किया होगा उसमें जो भी परसेंट आए होंगे उसको यहाँ पर इस प्रतिशत में कैलकुलेट करके आपका मेरिट लिस्ट तैयार किया जाएगा। अगर आपका मेरिट लिस्ट पे नाम आ जाता है तो आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगी और आपका जो है डॉक्यूमेंट सही होता है तो आपको सिलेक्ट कर लिया जाएगा। इस प्रकार से सिलेक्शन का प्रोसेस होने वाला है। अब चलिए दोस्तों जान लेते हैं कि हमें ऑनलाइन फॉर्म कैसे फिल करना है। अब दोस्तों ऑनलाइन फॉर्म भरने के लिए आप यहाँ पर देख सकते हैं इस प्रकार से एक जो नोटिफिकेशन जारी किया गया है, इसमें गूगल फॉर्म के यहाँ पर लिंक दिए गए हैं। इस, इसी के थ्रू आपका ऑनलाइन फॉर्म है भराया जा रहा है। दोस्तों इस नोटिफिकेशन को हम अपने टेलीग्राम ग्रुप में दे देंगे, आप टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कीजिए, इसे डाउनलोड करेंगे तो ये सारे लिंक आपको मिल जाएंगे। अब जैसे आपको व्याख्याता के पद के लिए फॉर्म भरना होगा तो यहाँ पर फर्स्ट लिंक पर क्लिक करेंगे। शिक्षक के पदों के लिए फॉर्म भरना होगा तो आपको सेकंड वाले लिंक पर क्लिक करना है। वहीं सहायक शिक्षक पर फॉर्म भरना है तो यहाँ पर थर्ड वाले लिंक पर क्लिक करेंगे। ग्रंथपाल, कंप्यूटर शिक्षक, व्यायाम शिक्षक, ये सारे जो है पोस्ट के लिए फॉर्म भरना होगा तो यहाँ पर आपको फोर्थ वाले लिंक पर क्लिक करना होगा। तो चलिए दोस्तों हम जो है एक फॉर्म आपको भर के बता देते हैं, क्योंकि सारे जो है फॉर्म के प्रोसेस एक ही जैसे होने वाले हैं, बस आपका क्वालिफिकेशन बस चेंज होगा। तो बाकी इस वीडियो को देखकर आप जो है सभी फॉर्म फिल कर पाएंगे। जैसे कि आप यहाँ पर शिक्षक पद के लिए फॉर्म भरना चाहते हैं तो शिक्षक पद पर आपको क्लिक करना होगा। अब जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपके जो ब्राउजर में इस प्रकार से जो पेज है ओपन होके आ जाता है। अब दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं आपके सामने इस प्रकार से फॉर्म ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर सबसे पहले आपका ईमेल आईडी मांगा जाता है, तो यहाँ पर आप अपना ईमेल आईडी लिख दीजिए। ईमेल आईडी देने के बाद आप यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर पूरे इंस्ट्रक्शन बताए गए हैं। ये सारे इंस्ट्रक्शन आपको अच्छे से पढ़ना होगा। सारे इंस्ट्रक्शन पढ़ने के बाद आप यहाँ पर नीचे आएंगे और यहाँ पर पूछा जा रहा है कि अब दोस्तों यहाँ पर बताया गया है कि मेरे द्वारा उपरोक्त निर्देश एवं भर्ती हेतु जारी किए गए विज्ञप्ति में दिए गए जो निर्देशों को पूरे ध्यान से यहाँ पर पढ़ लिया है, तो अगर आपने पढ़ लिया होगा तो यहाँ पर हाँ पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर पूछा जा रहा है कि क्या आपके पास आवेदित पद के लिए निर्धारित शैक्षिक एवं व्यावसायिक योग्यता है, तो अगर आपके पास योग्यता होगी तो आपको यहाँ पर हाँ पर क्लिक करना होगा। इसके बाद इस प्रकार से राइट का निशान आ जाएगा और आपको नीचे नेक्स्ट के बटन पर क्लिक करना है। अब जैसे नेक्स्ट के बटन पर क्लिक करेंगे तो हमारे सामने एक नया पेज ओपन हो जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पर लिखा हुआ आ रहा है कि अगर आप जो एक से अधिक पदों के लिए फॉर्म भरेंगे तो आपको दोबारा यहाँ पर फॉर्म भरना पड़ेगा, यानी कि एक पद के लिए आप केवल एक ही फॉर्म भर पाएंगे। अगर आप जो है अन्य पदों के लिए फॉर्म भरते हैं तो उसके लिए आपको दोबारा जो है अन्य फॉर्म भरना पड़ेगा। अब दोस्तों यहाँ पर नीचे आएंगे तो देख सकते हैं आवेदित पद एवं विषय का नाम यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना होगा, यानी कि कौन से पद के लिए और कौन से विषय के लिए आपको फॉर्म भरना है, यहाँ पर जो है क्लिक करके आप सिलेक्ट कर सकते हैं।
जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो देख सकते हैं शिक्षक कला सामाजिक विज्ञान, शिक्षक विज्ञान, शिक्षक गणित और शिक्षक अंग्रेजी का यहाँ पर ऑप्शन दिया गया है। तो आप जिस पोस्ट के लिए फॉर्म भर रहे हैं उस पोस्ट को आप यहाँ पर सिलेक्ट कर दीजिए। इसी प्रकार से दोस्तों अगर आप जो व्याख्याता के लिए फॉर्म भरेंगे तो यहाँ पर व्याख्याता के सारे सब्जेक्ट आ जाएंगे। उसी प्रकार से सहायक शिक्षक का भी यहाँ पर ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। इसके बाद दोस्तों नीचे आएंगे और यहाँ पर नेक्स्ट का ऑप्शन है, यहाँ पर आपको क्लिक करना होगा। अब जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो हमारे सामने देख सकते हैं एक नया पेज ओपन हो जाता है। अब इस पेज में सबसे पहले आवेदक का नाम लिखा हुआ आता है, तो यहाँ पर आप अपना पूरा नाम लिख दीजिए। इसके बाद नीचे संबंधित रिश्तेदार लिखा हुआ आता है, यहाँ पर क्लिक करेंगे तो अगर जो है पिता का नाम देना चाहते हैं तो पिता पर क्लिक करेंगे, पति का नाम यहाँ पर देना चाहते हैं तो यहाँ पर आप पति सिलेक्ट कर दीजिए। अब यहाँ पर पिता या पति का नाम है उसको आपको यहाँ पर पूरा एंटर करना होगा। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर देखेंगे तो जन्मतिथि अंकों में लिखा हुआ आ रहा है, तो यहाँ पर आप अपना डेट ऑफ बर्थ लिख दीजिए। अब दोस्तों यहाँ पर देखेंगे तो आपके यहाँ पर जो है एज पूछी जा रही है, एक आठ दो हज़ार चौबीस की स्थिति में आपकी उम्र कितनी है यहाँ पर आपको पूरा लिखना होगा। यहाँ पर देख सकते हैं वर्ष, मंथ और यहाँ पर दिन मांगा जाता है। तो दोस्तों इसे आपको जो है निकालने का एक अच्छा तरीका बता रहा हूँ, आप अपने मोबाइल से आप अपना एज का कैलकुलेशन कर सकते हैं। दोस्तों आप अपने मोबाइल के ब्राउजर के दूसरे टैब को ओपन कीजिए और यहाँ पर देख सकते हैं एज कैलकुलेटर आपको लिख के सर्च करना होगा। अब जो यहाँ पर पहली वेबसाइट आ जाएगी, यहाँ पर आपको क्लिक करना होगा और इस प्रकार से एज कैलकुलेट करने का यहाँ पर ऑप्शन आ जाता है। सबसे पहले यहाँ पर देखेंगे तो आपका डेट ऑफ बर्थ मांगा जाता है, तो यहाँ पर आप अपना डेट ऑफ बर्थ डाल दीजिए। यहाँ से आप अपना डेट ऑफ बर्थ के मंथ को डालिए, डे को यहाँ पर सिलेक्ट कीजिए और यहाँ पर आपको ईयर सिलेक्ट कर लेना होगा। अब इसके बाद देखेंगे तो जो है एज एट द डेट आप पूछा जा रहा है, यानी कि कौन से डेट पे आपकी एज मांगी जा रही है। तो दोस्तों फॉर्म में देखेंगे तो एक आठ दो हज़ार चौबीस की स्थिति में आपकी उम्र पूछी जाती है, तो यहाँ पर आपको जो है मंथ को अगस्त से रखना है, यहाँ पर डे को वन रखेंगे और यहाँ पर दो हज़ार चौबीस से यहाँ पर दो हज़ार चौबीस इसको रखना होगा और नीचे कैलकुलेट लिखा हुआ आता है, यहाँ पर क्लिक कीजिए। अब जैसे आप कैलकुलेट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे आपका एज यहाँ पर कैलकुलेट होके आ जाता है। तो देख सकते हैं छब्बीस ईयर दो मंथ अट्ठारह डे, इस प्रकार से आपका जो भी एज होगा यहाँ पर कैलकुलेट होके आ जाएगा। इसके साथ यहाँ पर मंथ और डे में भी आ जाता है। तो ऊपर जो दिया गया है इसी फॉर्मेट में हमें डालना है। तो सबसे पहले ईयर, मंथ और डे को आप यहाँ पर जो है एंटर करेंगे। सबसे पहले यहाँ पर फॉर्म पे आएंगे तो देख सकते हैं वर्ष लिखा हुआ आता है, तो आपका जो भी एज है उसका वर्ष आप यहाँ पर डाल दीजिए। इसके बाद नीचे माह पूछा जा रहा है, यानी यहाँ पर मंथ लिखना है और यहाँ पर आपको दिन लिखना होगा। जो एज कैलकुलेटर में जो डेट दिया गया है उसी दिन को यहाँ पर आप लिख दीजिए। अब दोस्तों यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर जेंडर पूछा जा रहा है, मेल फीमेल या अदर, तो यहाँ से आपको अपना जेंडर सेलेक्ट कर लेना होगा। अब नीचे आएंगे तो यहाँ पर जाति या वर्ग पूछा जा रहा है, general S C S T O B C जो भी आपकी कैटेगरी होगी यहाँ से आपको अपना कैटेगरी है इसे सिलेक्ट कर लेना होगा। अब नीचे आएंगे तो यहाँ पर पूछा जा रहा है कि क्या आप छत्तीसगढ़ के मूल निवासी हैं। अगर आप छत्तीसगढ़ के मूल निवासी हैं तो यहाँ पर हाँ पर क्लिक कीजिए। दोस्तों अगर आप छत्तीसगढ़ के निवासी हैं तो कौन से जिले से हैं, तो यहाँ से आपको अपना जिला है उसका नाम यहाँ पर पूरा लिख देना होगा। अब नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपका पूरा एड्रेस मांगा जाता है, तो यहाँ पर पत्र व्यवहार का पता यानी प्रेजेंट एड्रेस डालना होगा। आपको पूरा यहाँ पर एड्रेस को टाइप करके लिखना होगा।
अब इसके बाद नीचे देखेंगे तो आपसे यहाँ पर स्थायी पता पूछा जाता है, तो यहाँ पर आप अपना स्थायी पता डाल दीजिए। पत्र व्यवहार का पता और स्थायी पता दोनों सेम होगा तो यहाँ पर आप अपना जो है दोनों सेम एड्रेस यहाँ पर डाल सकते हैं। अब नीचे देखेंगे तो यहाँ पर मोबाइल नंबर मांगा जाता है, तो यहाँ पर आप अपना मोबाइल नंबर डाल दीजिए। नीचे देखेंगे तो आधार कार्ड का नंबर मांगा जाता है, तो यहाँ पर आप अपना आधार कार्ड का नंबर डाल दीजिए। इसके बाद नीचे नेक्स्ट का बटन है, यहाँ पर आपको क्लिक करना होगा। अब जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे आपके सामने इस प्रकार से क्वालिफिकेशन डिटेल डालने का ऑप्शन से आ जाएगा। अब दोस्तों क्वालिफिकेशन डिटेल में सबसे पहले देखेंगे तो हाई स्कूल यानी कक्षा दसवीं का पूरा डिटेल डालना होगा। अगर आप जो है सीबीएसई पैटर्न में आपने जो पढ़ाई कर रखा होगा, अगर आपका जो परसेंटेज माध्यम से ना होके सीजीपीए माध्यम से आपका मार्किंग होगा तो उस कंडीशन में दोस्तों जो जो भी आपको नंबर मिला होगा उसमें आपको जो है 9.5 से यहाँ पर गुणा करके आपको प्रतिशत निकाल लेना होगा। 9.5 इंटू जो भी आपको सीजीपीए होगा उसको यहाँ पर कैलकुलेट करेंगे तो आपका परसेंटेज है यहाँ पर आ जाएगा। अब यहाँ पर देखेंगे तो सबसे पहले दसवीं आपने कौन से वर्ष में उत्तीर्ण किया होगा उस वर्ष को आप यहाँ पर लिख दीजिए। इसके बाद यहाँ पर देखेंगे तो बोर्ड का नाम पूछा जा रहा है, तो अगर आप जो है सीबीएसई बोर्ड से टेंथ किए हुए हैं तो यहाँ पर आपको सीबीएसई लिख देना होगा। अब नीचे देखेंगे तो पूर्णांक मांगा जाता है, तो यहाँ पर आप अपना जो है टोटल मार्क लिखेंगे। इसके बाद आपको कितना नंबर मिला हुआ है यानी ऑब्टेन मार्क यहाँ पर आपको लिखना होगा और यहाँ पर आप अपना टेंथ का परसेंटेज डाल दीजिए। इसके बाद आप यहाँ पर नीचे देखेंगे तो नेक्स्ट का बटन है, यहाँ पर आपको क्लिक करना होगा। इसके बाद यहाँ पर देखेंगे तो हायर सेकेंडरी यानी क्लास ट्वेल्थ का यहाँ पर डिटेल डालने के लिए कहा जाता है। तो यहाँ पर आपको जो है क्लास ट्वेल्थ कौन सी ईयर में पास आउट हुए हैं उस ईयर को यहाँ पर आपको डालना होगा। कौन से बोर्ड से आपने क्लास ट्वेल्थ किया होगा उस बोर्ड को लिख दीजिए। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर स्ट्रीम यानी संकाय पूछा जाता है, तो आप जो है ट्वेल्थ कौन से संकाय से किए हुए हैं, कौन सी स्ट्रीम से किए हुए हैं उसको आपको सिलेक्ट करना होगा। जैसे आर्ट्स से किए होंगे तो कलर पर क्लिक करेंगे, साइंस से किए होंगे तो विज्ञान पर क्लिक करेंगे, मैथमेटिक्स कॉमर्स यहाँ पर क्लिक करना होगा। अगर आप इनमें से कोई भी संकाय से नहीं किए हुए हैं, अदर संकाय से किए हुए हैं तो यहाँ पर आपको अदर पर क्लिक करना होगा। इसके बाद यहाँ पर ट्वेल्थ का मैक्सिमम मार्क्स डालना होगा, ऑब्टेन मार्क्स डालना है और यहाँ पर परसेंटेज आपको डालना होगा। इसके बाद नीचे नेक्स्ट का बटन है, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पर देखेंगे तो ग्रेजुएशन यानी स्नातक का डिटेल डालने के लिए कहा जाता है। दोस्तों अब यहाँ पर जो है ग्रेजुएशन का डिटेल डालने के लिए सबसे पहले कौन से ईयर में आपने ग्रेजुएशन पास आउट किया हुआ है उस ईयर को यहाँ पर डाल दीजिए। कौन सी यूनिवर्सिटी से आपने ग्रेजुएशन किया है उस यूनिवर्सिटी का नाम यहाँ पर आपको लिखना होगा। इसके बाद दोस्तों कौन से सब्जेक्ट से आपने जो है ग्रेजुएशन किया होगा, बीए, बीएससी, बीकॉम या अदर जो भी होगा आपको यहाँ पर जो है अपना जो ग्रेजुएशन का जो कोर्स है उसको डालना होगा। आगे दोस्तों सभी वैकल्पिक विषयों का नाम लिखने के लिए कहा जाता है, तो जो भी आपके जो वैकल्पिक विषय हैं उन सभी के नाम लिख दीजिए। जैसे अगर दोस्तों आप मैथमेटिक्स सब्जेक्ट से जो है ग्रेजुएशन किए होंगे तो यहाँ पर जो है केमिस्ट्री, मैथमेटिक्स और फिजिक्स लिख देना होगा। वहीं आप कंप्यूटर साइंस लिए होंगे तो कंप्यूटर साइंस, जो भी विषय से आपने ग्रेजुएशन किया होगा उस विषय को आपको यहाँ पर लिखना होगा। दोस्तों अब यहाँ पर आपको ग्रेजुएशन का मैक्सिमम मार्क्स लिखना होगा, आपको कितना नंबर मिला हुआ है ऑब्टेन मार्क्स में लिखेंगे और यहाँ पर आपको परसेंटेज लिख देना होगा और यहाँ पर नेक्स्ट के बटन पर क्लिक करेंगे।
इसके बाद देखेंगे तो यहाँ पर पोस्ट ग्रेजुएशन का डिटेल डालने के लिए आ जाता है। तो दोस्तों अगर आप पीजी का कोर्स कर लिए हैं तो यहाँ पर आप अपना पीजी का पूरा डिटेल डाल सकते हैं। अगर दोस्तों आपने केवल ग्रेजुएशन किया हुआ है, अभी आपने पीजी का कोर्स नहीं किया हुआ है, तो उस कंडीशन में आप जो है सभी ऑप्शन को ब्लैंक रहने दें या सभी ऑप्शन पर आप जो है जीरो फिल कर सकते हैं। इसके बाद नीचे आके आपको नेक्स्ट के बटन पर क्लिक करना होगा। अब दोस्तों यहाँ पर पूछा जा रहा है कि अगर आपने दसवीं और बारहवीं किया है तो कौन से मीडियम से किया है। जैसे कि हाई स्कूल में अगर आपने हिंदी माध्यम से किया होगा तो हिंदी पर क्लिक कीजिए, इंग्लिश माध्यम से किया होगा तो इंग्लिश पर क्लिक करना होगा। उसी प्रकार से यहाँ पर ट्वेल्थ का भी डिटेल हिंदी और इंग्लिश जो भी माध्यम से आपने ट्वेल्थ किया होगा उसको आपको सिलेक्ट कर लेना होगा। दोस्तों आपको बता दूं कि अगर आप जो है हिंदी और संस्कृत में फॉर्म भरे हैं तभी आप जो है हिंदी माध्यम सेलेक्ट कर सकते हैं, अदरवाइज यहाँ पर आपको अंग्रेजी माध्यम में जो है दसवीं या बारहवीं होना जरूरी है। अब यहाँ पर नीचे आएंगे तो आपसे व्यावसायिक योग्यता पूछा जाता है। तो अगर आपने कौन से कोर्स कर रखा होगा, डीएड या डीएलएड किया होगा तो यहाँ पर क्लिक करेंगे, बीएड किया होगा तो यहाँ पर क्लिक करेंगे, एमएड कर रखा होगा तो यहाँ पर क्लिक करेंगे, अदर कोर्स किया होगा तो आपको यहाँ पर अदर पर क्लिक करना होगा। इसके बाद दोस्तों आप नीचे आएंगे और यहाँ पर नेक्स्ट के बटन पर क्लिक कीजिए। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो दोस्तों यहाँ पर देखेंगे तो शिक्षक पात्रता परीक्षा यानी टेट के बारे में पूछा जाता है। तो अगर आप टेट पास है तो यस पर क्लिक करेंगे, नहीं है तो यहाँ पर आपको नो पर क्लिक करना होगा और यहाँ पर नेक्स्ट के बटन पर क्लिक कीजिए। दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं अगर आप सीजी टेट पास हैं तो यहाँ पर आपको टेट पर क्लिक करना होगा, अगर आप सी टेट पास है तो यहाँ पर आपको सी टेट पर क्लिक करना है। आपने कौन से ईयर में सी टेट पास या सी जी टेट पास किया होगा उस ईयर को सिलेक्ट कीजिए। आपको यहाँ पर जो है कितने परसेंट से आपने जो है सी जी टेट या सी टेट पास किया हुआ है उस परसेंटेज को आपको यहाँ पर लिख देना होगा। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर देखेंगे तो नेक्स्ट का बटन है, यहाँ पर आपको क्लिक करना होगा और इस प्रकार से एक डिक्लेरेशन यानी घोषणा प्रमाण पत्र यहाँ पर आ जाता है। अब दोस्तों यहाँ पर नीचे देखेंगे तो हाँ लिखा हुआ आता है, इस बॉक्स पर आपको चेक मार्क करना होगा और यहाँ पर सबमिट के बटन पर क्लिक कर दीजिए। जैसे आप सबमिट के बटन पर क्लिक करेंगे आपका फॉर्म यहाँ पर सक्सेसफुल सबमिट हो जाता है। जैसे दोस्तों अब आपकी लिस्ट तैयार होगी उस लिस्ट पे आपका नाम आ जाएगा। अगर आपका नाम मेरिट लिस्ट पे आ जाता है तो आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाया जाएगा। सो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं इस प्रकार से आप अपने मोबाइल से ही स्वामी आत्मानंद अंग्रेजी माध्यम स्कूल के लिए शिक्षक के लिए ऑनलाइन फॉर्म भर सकते हैं।